Hello dear students, once again welcome back to our channel Gyan Lab. बहुत दिन के बाद मेरी आपसे मुलाकात हो रही है। So I hope that you all are doing fine and you all are happy at your places. यहाँ पर मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मेरे MHTCET 2022 के जो एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए एक रिजल्ट का अपडेट वाली इंफॉर्मेशन। तो जब आप अपने C E T cell dot maha C E T dot O R G वाले ऑफिशियल वेबसाइट पर जाते हैं तो ये नोटिफिकेशन वाले काउंटर में, मतलब यहाँ नोटिफिकेशन वाले पार्ट में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा जहाँ पर आपको देख देखने मिल रहा होगा रिजल्ट स्केड्यूल अपडेटेड, और ये इन्फॉर्मेशन आपको 29 अगस्त को दी गई थी। तो बहुत सारे बच्चे कमेंट करके पूछ रहे थे कि मैम 15 तारीख को रिजल्ट एग्जैक्टली कितने बजे आने वाला है, 15 तारीख को आएगा कि नहीं आएगा, री एग्जाम का रिजल्ट कब आएगा, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो आपके मन के जितने भी सवाल थे सारे सवालों के जवाब मैं इस शॉर्ट में बता देती हूँ कि बच्चों re exam plus regular exam जितने भी सीईटी के बच्चे थे सबका रिजल्ट 15 तारीख को आने वाला है। आप ये पीडीएफ पे अगर नीचे नीचे जाके थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो ये देखिए ऑप्शन नंबर 9 यहाँ पर जो हमें दिखाई दे रहा है, क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पर हमको कि जितने भी बच्चों के एग्जाम्स हुए थे MHTCET के PCM and PCB group वाले, चाहे वो री एग्जाम हो चाहे रेगुलर एग्जाम हो, सबका रिजल्ट आने वाला है 15 सितंबर को 5 PM onwards. देखो यहाँ पर आपको टाइम भी दिया गया है। अब दो चीजें आपको याद रखनी है। सबसे पहली बात तो अपना फॉर्म ढूंढ के रखो, जो आपका एडमिट कार्ड था, जो आपका हॉल टिकट था वो ढूंढ के रखो, क्योंकि उसके ऊपर का एप्लीकेशन नंबर आपको रिजल्ट ढूंढने में मदद करेगा। और दूसरी बात, 15 सितंबर को 5 बजे से रिजल्ट बोला है, तो आप 4 बजे से फोन का वेबसाइट मत लॉगिन करते बैठ जाना या सुबह 7 बजे से मत ट्राई करना। आराम से पेशेंस रखो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जब एक साथ रिजल्ट चेक करते हैं तो साइट क्रैश हो जाता है और इसीलिए फिर 2-3 घंटे के लिए साइट बंद हो जाता है और बार बार एरर दिखाता है। तो स्ट्रेस नहीं लेना है, टेंशन नहीं लेना है, बिल्कुल भी घबराना नहीं है। आपका रिजल्ट जैसे ही आएगा हम आपको अपने telegram group पे नोटिफिकेशन अपडेट कर देंगे और साथ ही साथ हम आपको लाइव आकर या वीडियो अपडेट करके भी बता देंगे कि आपका रिजल्ट जो है वो आ चुका है। तो रिजल्ट कैसे चेक करना है उसके बारे में भी मैं आपको एक छोटी सी शॉर्ट क्लिप बता दूंगी कि how to check your CET result. यहाँ पर टाइमिंग आपको दिया है, तो I hope अब आपका सारा कंफ्यूजन क्लियर हो गया होगा। हाँ, रिजल्ट आने के बाद हम डेली आपको रिमाइंडर दे रहे हैं कि आपका जो भी एडमिशन प्रोसेस है उसके लिए जो जो डॉक्यूमेंट्स आपको लगने वाले हैं, तो Document List की जो वीडियो है वो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। तो I request you all कि प्लीज़ एक बार डिस्क्रिप्शन में दी हुई वीडियो को चेक करें, उसको अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि सब लोगों को पता चले कि इंजीनियरिंग, फार्मेसी और एग्रीकल्चर एडमिशन के लिए कौन से कौन से डॉक्यूमेंट्स इंपॉर्टेंट है। अब तक अगर आपने कोई इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट नहीं बनाया है तो प्लीज़ बना लो, ऐसा ना हो कि आप एलिजिबल हो, आप क्वालिफाई हो जाएं, लेकिन डॉक्यूमेंट्स की वजह से आपका एडमिशन मिस हो जाए। तो please do not miss on any document. जल्दी जल्दी से वीडियो देखो और डिस्क्रिप्शन चेक करो और अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी करके रखो। सबका फोटो कॉपी, अपना खुद का फोटो, सब सब निकाल के अपने डॉक्यूमेंट सेट करके रखो, रिजल्ट की टेंशन बिल्कुल मत लो। मुझे मेरे बच्चों पे पूरा यकीन है। MHTCET 2022 के जो एस्पिरेंट्स हैं, आपने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, तो आप कमाल और धमाकेदार मार्क्स लाने वाले हो। सो स्ट्रेस लेने की कोई जरूरत नहीं है। Just have believe in yourself, just have faith in yourself, because I trust all my students. All the best everybody. Channel को अब आप एकदम ऐसे लगातार देखते रहे क्योंकि आपके लिए बहुत सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आने वाली है। अजय सर ने काउंसलिंग सेशंस भी स्टार्ट कर दिए हैं, आपको अपडेट करना स्टार्ट कर दिया है और मैं भी अब आपसे मिलती रहूंगी। जो हमारे 2023 के स्टूडेंट्स हैं, आप लोग बिल्कुल टेंशन मत लो। जो बायो के 9 चैप्टर्स हैं, जो नॉन डिलीटेड वाले पार्ट और डिलीटेड सब कुछ मैंने एक्सप्लेन करके रखा है, 9 फुल चैप्टर्स ऑफ बायो, आप ये चैप्टर्स देखकर खत्म कीजिए। तब तक आपको जो डिलीटेड पार्ट वाली वीडियो है वो मैं अपलोड करना स्टार्ट कर दूंगी। अब सफर शुरू होगा। So all the best everybody, I will see you very soon. तब तक के लिए all the best, thank you, see you soon.